गुड़ की बढ़िया बढ़िया recipes में एक और रेसिपी शामिल करते हुए आज मैं लाई हूँ मुरमुरे लड्डू की रेसिपी। झटपट बनने वाली ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी है। मैं सारी टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करने वाली हूँ कि इस रेसिपी को कुरकुरा कैसे बनाया जाए, क्रिस्पी कैसे बनाया जाए, तो इस रेसिपी को एंड तक फॉलो करें। सबसे पहले मैं यहाँ पे मुरमुरे रोस्ट कर रही हूँ, तो एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे डेढ़ कप मुरमुरे। अगर आपके पास कप की मेजरमेंट नहीं है तो आप एक कटोरी का माप सेट कर सकते हैं। सारी मेजरमेंट्स इंग्रेडिएंट्स की उसी में कीजिएगा। बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे रोस्ट करना है ताकि ये अच्छे से अंदर से सिक जाए। अगर आप हाई फ्लेम पे इसे रोस्ट करेंगे ऊपर से तो सिक जाएगा पर अंदर से कच्चा रह जाएगा। कंटिन्यूस स्टर करते हुए लो फ्लेम पर इसे रोस्ट करना है। देखिए कलर चेंज होना शुरू हो गया है। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन प्रेस कर दें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। इसे रोस्ट करने में थोड़ा सा टाइम तो लगेगा, तीन से चार मिनट हो चुके हैं। देखते हैं आप, देखिए ये अगर हाथ से तोड़ेंगे तो प्रॉपर तरीके से ये चूरा हो जाएगा, तो मतलब ये मुरमुरे अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। इसे एक थाल में, प्लेट में इसे निकाल लेंगे और थोड़ी देर के लिए इसे ठंडा होने देंगे। ठंडे होने के बाद ये और कुरकुरे हो जाएंगे। जब तक कि ये ठंडे होते हैं हम एक और काम कर लेते हैं। कढ़ाई में एक टेबलस्पून घी ऐड करेंगे और साथ ही ऐड करेंगे आधा कप गुड़। जिस कप से आपने मेजर किया था डेढ़ कप मुरमुरे, उसी कप से आप आधा कप गुड़ लेंगे। गुड़ आप ग्रेट करके लीजिएगा या तोड़ कर लीजिएगा, जल्दी मेल्ट होगा। लो फ्लेम पर इसे कंटिन्यूसली स्टर करते रहिएगा। देखिए एक बढ़िया सी शाइन आ गई है घी की वजह से, जो बाज़ार के लड्डुओं में होती है बिल्कुल वैसी ही। फ्लेम को लो ही रखिएगा और कंटिन्यूसली स्टर करते रहिएगा। इससे गुड़ भी मेल्ट हो जाएगा और जो एक बढ़िया सा गुड़ का टेस्ट आता है वो आएगा लड्डुओं में। हाई फ्लेम पर गुड़ तो मेल्ट हो जाता है पर उससे क्या होता है, एक जला सा स्वाद आता है जो कि लड्डुओं में बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता। तो इसलिए फ्लेम लो ही रखनी है और कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है। इसमें गुड़ को ज़्यादा नहीं पकाना होता। तो एक बार चेक कर लेते हैं, जैसा हमें लड्डुओं के लिए गुड़ चाहिए वो रेडी है नहीं। तो इसके लिए एक बाउल लेंगे, उसमें डालेंगे ठंडा पानी और एक दो ड्रॉप गुड़ की डालेंगे और इसको इकट्ठा करेंगे तो देखेंगे ये घुलना नहीं चाहिए। मैं एक बारी फिर से आपको दिखाती हूँ। बाउल लेंगे, उसमें ठंडा पानी ऐड करेंगे, एक दो ड्रॉप जो ये गुड़ के मिक्सचर की ऐड करेंगे। देखिए घुल नहीं रहा है, ये अलग-अलग रह रहा है, तो मतलब गुड़ रेडी है। इस टाइम पे फ्लेम ऑफ कर देंगे और जो मुरमुरे रोस्ट करके हमने रखे थे वो इसमें डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि गुड़ अच्छे से कोट हो जाए मुरमुरों पर। सर्दियों में गुड़ तो खाना ही चाहिए दोस्तों, पर गुड़ को खाने के नए-नए तरीके मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिनमें से एक है ये मुरमुरे लड्डू की रेसिपी। अब इसमें ऐड कर देंगे दो इलायची के दानों का पाउडर, साथ ही एक स्पेशल सीक्रेट एक चम्मच डेजिग्नेटेड कोकोनट।
यानी कि सूखे नारियल का बुरादा। ये आपको मार्केट से आसानी से मिल जाएगा, पर बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। मेरी मानिएगा ज़रूर इसमें ऐड कीजिएगा। जो मिक्स करने वाला स्टेप है ना, वो जल्दी जल्दी करना है। यहाँ पे तो मैं स्लो दिखा रही हूँ, प्लीज़ ये थोड़ा फास्ट कीजिएगा। एक बार जो ये ठंडा हो गया तो ये लड्डू की शेप नहीं बन पाएगी। मिक्स करने के बाद मैंने इसे एक परात में निकाल लिया है और एक साइड लिया है एक बाउल में थोड़ा ठंडा पानी, क्योंकि हमें ये गरम गरम बाइंड करना है। थोड़ा सा इसमें हाथ भिगो के फिर बाइंड कीजिएगा, नहीं तो ये आपके हाथ जल सकते हैं अगर आप गरम गरम हाथ में इसे डाल के बाइंड करने की कोशिश करेंगे। पानी का यूज़ आपको ज़्यादा भी नहीं करना, क्योंकि बाइंड करते वक्त अगर आप इसका ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो ये जो लड्डू हैं ठंडे होके बिल्कुल सिले सिले लगेंगे, खाने में कुरकुरे नहीं रहेंगे। हमारे क्रिस्पी कुरकुरे मुरमुरे लड्डू गुड़ से बने फ़ायदेमंद इतने हैं और टेस्टी भी, तो ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। मैं मिलूंगी ऐसी ही बढ़िया बढ़िया Tasty recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.